हे गाइस हम करेंगे कलर करेक्शन और आप कहीं ना कहीं इन सारी गलतियों को करते हो जिसकी वजह से आपका जो बेस है वो अच्छा नहीं बनता है, आपके प्रॉब्लम और कंसर्न्स हिडन नहीं होते हैं, वो उसके बाद भी शो होते हैं। तो सबसे पहला आपको स्टेप करना है कि आप ड्राई ब्यूटी ब्लेंडर का यूज़ नहीं करेंगे कलर करेक्शन करते टाइम, आपको वेट ब्यूटी ब्लेंडर यूज़ करना है, बट वो एक्सेस वेट नहीं होना चाहिए, उसका एक्सेस जो वाटर है वो आपको सोक कर लेना है अच्छी तरीके से टिश्यू पेपर पे एंड then ही आपको यूज़ करना है। उसके बाद आपको एक अमाउंट ऑफ प्रेशर से ही ब्यूटी ब्लेंडर को ब्लेंड करना है। ओवर आप प्रेशर दोगे ब्यूटी ब्लेंडर पे तो वो ओवर ब्लेंडिंग हो जाएगी, जिसकी वजह से आपका प्रोडक्ट जो है वो हट जाएगा और अच्छा नहीं होगा, आपके कंसर्न्स हिडन नहीं होंगे। एंड थर्ड पॉइंट है आपका कि आपको आपके कलर करेक्शन के बाद वन मिनट का स्टे देना है ताकि वो ड्राई हो जाए, उसके बाद ही आप प्रोडक्ट अप्लाई करोगे।